और स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर और आज हम अपनी इस वीडियो में डिसकस करने वाले हैं कि अभी हाली में लोकसभा के उपचुनाव हुए उस उपचुनाव में एक तो उत्रपरदेश के आजमगड और रामपुर में हुए और यहां पर पंजाब के संगरूर की जो सी आज हम अपनी इस वीडियो में यही डिसकस करने वाले हैं क्या सिम्रन जीत सिंग मान जो है वो खालिस्तान को सपोर्ट करते हैं और यह बाइपॉल क्या होते हैं इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे कहे हैं स्टार्ट करते हैं अब यहां पर संडे को जो इलेक्शन जो संगरूर जो सीट थी लोकसभा की वहां पर पहले भगवत मान मतलब कि जो चीफ मिनिस्टर है अभी हाली में उत्तर पंजाब के उनके सीट हुआ करती थी वह वहां से जीतते आ रहे थे अब वह इतनी ज्यादा इंपोर्टेंट सीट थी क्योंकि भगवत मान जो चीफ म हम कहेंगे आमादमी पार्टी को क्योंकि अभी हाले में जिस तरीके से बीजेपी को कॉंग्रेस को उन्होंने सुपड़ा साफ कर दिया आमादमी पार्टी ने अब कैसे लोगों ने उनको नकार कर सिरोमनी अकाली तल को वहां पर वीजे बना दिया यानि कि सिमरंजीत उनको वहां पर विजय ही मना दिया तो यह काफे जादा इंपोर्टन बात हो जाती है और यहां से समाजवादी पार्टी अगर हम बात करें उन्होंने अपनी सीट फिर से हार दिया आजमगर्ड रामपूर यहां से इन्होंने बाइलेक्शन जब हुए तो यहां पर जो समाज 35.6% वोट मिले उत्तर परदेश में जो आजमगर्ड की जो सीट थी लोकसभा की वहां से बीजिपी जीती है और यहां पर इनको 34.4% मिले है और रामपूर में यहां पर बीजिपी जीती है जिनको 52% वोट मिले है और यहां पर एसेम्बली एलेक्शन हुए थे परदेश यहां पर आप देखेंगे तो यहां पर कॉंग्रेस एक कॉंग्रेस जीती है अंदर परदेश के अंदर यहां पर YSRCP यह इन्होंने अपनी जीत दर्ज कराई है यह तो होगी आपके सामने रिजल्ट जो बाइलेक्शन जो रिजल्ट होए चैब वो लोकसभा के यहां पर आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा तो यहां पर इन्होंने जीत दर्ज कराई और वो भी उस वक्त जब आहम आदमी पार्टी ने सुपड़ा साफ कर रहा था बीजेपी का कॉंग्रेस का फुल पावर में यह आए थे उस वक्त जैसे लोगों ने यहां पर आम आदमी पार्टी को पीछे धकेलते हुए सिमरन जित सिंग मान इनको आगे लेकर आएं तो काफी बड़ा धका है आम आदमी पार्टी के लिए अब यहां पर जब यह जीतन पार्डी के बाद जो है एक जो ट्रेंड है वो मतलब कि एक जो हैश्टेक खालिस्तान वो ट्रेंड करने लग जाते है ट्वीटर के उपर अब बात आती है यहां पर देखें इंडिन एक्सप्रेस में इनको लिखा भी गया है 77 येर ओल्ड प्रो खालिस्तान लिडर यानि ये खालिस्तान को समर्थन करते हैं ये एक एक आईपिस ओफिसर भी रह चुके हैं अब यहां पर जो अब इलेक्शन देखेंगे इस वक्त काफी जादा एक टक्कर का आईटिटिञन नंदर भी जीत कर आय थे इन्होंने बहुत बढ़िया पांकर के दिखाया था 1984 के अंदर जो एक blue star operation हुआ था उसके विरोध में इन्हों ने IPS के अपने पत से इस्तिफा दे दिया था ये जो chief minister रहे चुके हैं पंजाब के captain अमरिंदर सिंग उनके relative है ये और इन्हों ने बार-बार एक तरीके से जैसे कहा है कि भारत के अंदर minority खत्रे में है minority खत्रे में है इनको बहुत बार इन्होंने उठाया है अभी आपको मैं काफी सारे इनके tweet दिखाऊंगा या फिर इनकी जैसे इन्होंने interview दिये हैं जिनमें इन्होंने बोला है कि भारत के अंदर minority को कैसे अंदेखा किया जाता है freedom of religion की जो स्वतंतरता है वो खत्म हो गई है भारत के अंदर इन्होंने बार-बार इन चीजों को उठाया भी है अब यहां पर इसके अलावा बात कर लेते हैं यह हो गया आपके सामने दा हिंदू newspaper दा हिंदू newspaper के अंदर भी इनको लिखा गया है इन नोन रेडिकल सिक लिडर यानि की काफी जादा एक रेडिकल सिक लिडर है ये ये खालिस्तान को सपोर्ट करते हैं अब यहां पर जो इनके बारे में बताया गया ये जीत दर्ज इसलिए हुई है क्योंकि जैसे आम आदमी पार्टी के अंदर अभी हाली में देखा कि ज काफी जादा आम आदमी पार्टी को जो डेथ हुई है सिदु मुझेवाले की उसकी वज़ए से अब यहां पर इनका ट्विटर हैंडल है सिमरंजीत सिंग्वान का ही ट्विटर हैं यहां इसी नाम से इसी ट्विटर हैंडल पे पहुंचा तो मुझें कोई और दूसरा नह पुक्ता नहीं कर सकता है, यह कि यह इनी का है, और यहां पर आप देखेंगे, तो ट्रीविंग, मतलब कि प्रयास कर रहे हैं, खालिस्तान के लिए, इन्हों ने अपने बायों के अंदर यह चीज लिख रखी है, अब इनके अलावा, आप इनके ट्वीटर हैंडल पे और जा लेकर जैसे बात बोली है, जैसे आफस्पा, आर्म फ्रस को इनके ने बात बोली है, कि वो लोगों को मार रहे हैं, वो मॉलेस्ट कर रहे हैं, एवन रेप कर रहे हैं, यह काफी बड़ा इनोंने इल्जाम लगाया, फिर से मैं कहूं कि यह ट्वीटर हैंडल, जहां से मुझ किसे Muslim को बाहर कर रहे हैं और यहां पर Minority को कोई भी यहां पर protection नहीं है freedom of religion खतम कर दी गई है यह इनके द्वारा बोली गई चीज़े हैं अभी फिर से जब आगर आप जाकर अभी देखेंगे यह जीतते हैं तो इनों ने अपना एक इंट्रिव्यू दिया The Times of India को और इस इंट्रिव्यू में इनों ने कहा कि हम पाकिस्तान के साथ अपने जो बोर्डर हैं उनको वापस खोलना चाते हैं ताकि जो पाकिस्तान अनाज के लिए तरस रहा है उनको अनाज हम पहुंचा सकें और साथ इसाथ इनों ने कहा है अभी हाली में आपको पता है कि अगनीपत योजना जैसे चली थी अगनीपत योजना के खिलाफ काफी सारे परदर्शन हुए उसी परदर्शन के दुरान इनों ने कहा कि यह जो अगनीपत योजना है BGP के एक हिंदू आइडिलोजी के तह अब मुझे ये समझ नहीं आ रहा अगनीपत में कौन सी हिंदुत्वा इडिलोजी देख ली गई है यह तो पता नहीं किस तरीके की राजनीती चल रही है जहां पर हिंदू, मुस्लिम, सिख यह सब चीजें हो रही है हमारे देश के अंदर इन्हों ने यह बात बोलिया और य का 900 स्क्वार किलोमेटर जो एरिया है वो घेर लिया जो वहां पर प्राइम निश्टर ने इंदर मोती ने क्यूं चाइनीज आर्मी को पीछे नहीं हट आने का ओडर दिया साथी साथ इन्हों ने का जो यूएस की एक रिपोर्ट आई जिसमें बोला गया कि भारत के अंदर रिलीजियस फ्रीडम जो है वो फिनिश हो चुकी है और इसको इन्होंने का एक जैसे पृतगाल के अंदर जैसे वहां की जो चीफ मिनिश्टे थे उन्होंने का था कि पृतगाली ने टेंपल को गिरा दिया था टेंपल को तोड़ा गया था चर्चीज बनाए गये थे तो ने कहा था कि जो बाबरी मस्जीद जैसे कि राए गई थी तो सुप्रीम कोट ने एक तरीके से जो जज्मेंट दिया है वो हिंदुत्वा को सपोर्ट किया है अब इसके अलावा अभी खालिस्तान की बात हम क्यों कर रहे हैं क्योंकि अभी हालिक अंदर 38th Anniversary हुई थी operation blue star को लेकर तो वहाँ पर जो golden temple है अमरी सार के अंदर वहाँ खालिस्तान के लिए मतलब कि pro खालिस्तान के नारे लगाए गए थे और उससे पहले भी सडकों के उपर खालिस्तान के काफी जादा नारे हमें देखने को भी मिले थे और यह भी हाली के टाइम है कुछ एक महीनों के इंदर की बात है तो जैसे यहाँ पर खालिस्तान के जैसे नारे लगाए जा रहे हैं खालिस्तान को लेकर तो यह चीज़े काफी जादा active हो गई है हमारे देश के अंदर अगर हम देखते हैं यह internal security का काफी बड़ा एक issue हमारे सामने आता है तो यह सब चीज़े इसलिए trend भी कर रही है अब आपको चीज़े पता भी चल गई होंगी कि यह खालिस्तान समर्तक है या नहीं है यह सारी चीज़े मैंने आप लोगों को PDF के तोर पर मैं provide भी करवा दूँगा और ज्यादा पसंद आ गए है तो बेशक इस वीडियो को शेर कर सकते हैं सारी सच चैनल को भी शेर कर सकते हैं